Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। साथियों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, आप सभी के लिए indian navy में ट्रेडमैन पद के लिए न्यू वैकेंसी जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए indian navy में ट्रेडमैन पद के लिए वैकेंसी जारी कर दिया गया है। दोस्तों, यदि आप सिंपल टेंथ पास हैं, यदि आपने टेंथ पास कर चुका है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है indian navy में जॉब पाने का। साथियों, इसमें आपको जो पोस्ट देखने को मिलने वाली है, ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। यदि आप सिंपल टेंथ पास हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो साथियों, ये कोई फेक नोटिफिकेशन नहीं है। मैं अभी आप देख रहे हो join Indian navy government dot in की वेबसाइट पर हूँ। सिंपल आप अपने मोबाइल पर भी इसको देख सकते हो। तो आप, आप मेरे वीडियो पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा, इसकी पूरी ए टू जेड जानकारी मैं अपने इस वीडियो पर दूंगा। तो साथियों, यदि तक, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। साथियों, जैसा कि मैं अभी आप indian navy की वेबसाइट पर हूँ, आप जैसे ही इसकी वेबसाइट पर आओगे तो आपको यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना होगा। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद ज्वाइन नेवी पर क्लिक करना होगा। ज्वाइन नेवी के बाद आपको नीचे एक वेस्ट टू ज्वाइन करके दिया हुआ होगा, वहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको एक और ऑप्शन दिएगा नीचे साइड सिविलियन करके, यहाँ पे आप क्लिक करोगे। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। मैंने बताया था आपको कि ट्रेडमैन पद के लिए भर्ती निकली हुई है indian navy में, तो आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा ट्रेडमैन एम टी एस करके। ठीक है, ठीक है साथियों, यदि आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इसका पूरा नोटिफिकेशन दिख जाएगा। मैंने चूँकि इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया हो तो मैं इसका नोटिफिकेशन आपको डायरेक्ट दिखाता हूँ। साथियों, स्क्रीन पर आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिख रहा है, द indian navy करके, Indian navy civil entrance test INCET T M T, इसका नंबर भी दिया हुआ है। तो आपको सिंपल दिख रहा होगा invite online application for the post tradesman mate करके। साथियों, एक इंपॉर्टेंट आप बात आपको बता दूं कि ये वैकेंसी ऑफलाइन, ऑफलाइन नहीं है, ये वैकेंसी ऑनलाइन है, इसका ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म होना है। ठीक है साथियों, अब मैं इसमें आपको बता देता हूँ इसकी पोस्ट कितनी है करके। मैंने आपको बताया था इसकी पोस्ट आपने आपको देखने को मिलने वाली है ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट आपको देखने को मिलने वाली है। ठीक है साथियों, और मैं एक और इसमें कौन-कौन से कमांड के लिए कितनी वैकेंसी आई है ये भी आपको मैं बता दे रहा हूँ। ईस्टर्न नेवल कमांड्स के लिए है, जनरल के लिए तीन सौ तीन है, एससी के लिए सोलह, एसटी के लिए सत्तावन, ओबीसी के लिए एक सौ तिरसठ, ईडब्ल्यूएस के लिए इकहत्तर है और टोटल इसमें वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली सात सौ दस। ऐसे दोस्तों वेस्टर्न जोन कमांड के लिए है और साउथ नेवल कमांड के लिए अलग-अलग वैकेंसी दिखाया हुआ है। ठीक है साथियों, वेस्टर्न नेवल कमांड के लिए तीन सौ चौबीस वैकेंसी है और साउथ नेवल कमांड के लिए एक सौ पच्चीस वैकेंसी दिया हुआ है।
अब मैं साथियों इसमें आपको बात करता हूँ एज की। अब मैं आपको एज का बात एज का बता देता हूँ कि आपका कितना एज लिया जाएगा। साथियों इसमें आपका नॉर्मल है 18 से 25 ईयर का आपका जो एज है यदि है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। साथियों ये तो आपका था जनरल वालों के लिए ये एज था, मतलब जनरल ओबीसी एसटी सभी का इतना ही रहेगा, बट एसटी एससी को इसमें छूट दिया गया है। दोस्तों एसटी एससी को इसमें छूट दिया गया है, एसटी एससी को 5 ईयर की छूट है और ओबीसी के लिए 3 ईयर की छूट दिया हुआ है गवर्नमेंट रूल के हिसाब से। और आपको मैं बता दूं कि मैंने आपको बताया था इसमें tenth pass, simple tenth pass मांगा हुआ है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आईटीआई करके। साथियों या तो टेंथ पास या, या आपके पास यदि आईटीआई का डिप्लोमा भी है तो इसको आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें सिंपल टेंथ पास मांगा हुआ है। यदि आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा नहीं है तो उसके बाद भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, ये पूरा मैंने आपको बता दिया हूँ कि कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं कर सकता। और मैं आपको ये बताया है कि एस टी एस सी वाले को थ्री फाइव फाइव ईयर की छूट है और ओ बी सी वाले को 3 ईयर की छूट गवर्नमेंट रूल के हिसाब से दिया गया है। दोस्तों अब मैं इसमें आपका बात, बात कर लेता हूँ सब इसके सिलेबस की। तो सिंपल है दोस्तों, आपका जो पेपर होने वाला है 100 मार्क्स का होगा, मतलब 100 ये वन एक क्वेश्चन के लिए 1 मार्क्स दिए जाएंगे। और इसमें जो सबसे पहले आपका जो रहने वा-, रहने वाला है जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग, इसमें आपको 25 मार्क्स मिलेंगे। ठीक है साथियों, 25 क्वेश्चन आना है। और दूसरा रहेगा आपका न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड क्वांटिटेटिव एबिलिटी, इसका भी आपको 25 मार्क्स, मार्क्स देखने को मिलने वाले हैं। इसके बाद आपका रहने वाला है जनरल इंग्लिश एंड कंप्रीहेंशन, इसके क्वेश्चन 25 आएंगे। और फिर आपका लास्ट जो रहेगा जनरल अवेयरनेस रहेगा, इसके भी क्वेश्चन आपको 25 देखने को मिलने वाले। टोटल आपका 100 अंक का पेपर आने वाला है। ठीक है साथियों, तो ये पूरा मैंने आपको दिखा दिया हूँ। यदि आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे telegram group को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपको इसका पूरा नोटिफिकेशन दिख जाएगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट चीज़ आपको बताने वाला हूँ। यदि आपको मैंने पहले ही बता दिया हूँ कि यदि आप सिंपल टेंथ पास हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो, और आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा भी नहीं है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब मैं एक और चीज़ आपको बता दूं कि इसकी ओपनिंग डेट कब से है। साथियों इसका ओपनिंग और रजिस्ट्रेशन डेट चालू होने वाला है 22 फरवरी से, इसका ओपनिंग डेट चालू हो जाएगा और क्लोजिंग डेट रहने वाला है 7 मार्च को। ठीक है साथियों, 7 मार्च को इसका क्लोजिंग डेट रहने वाला है। एक बार, एक बार और आपको याद दिला दूं कि 22 फरवरी को ये स्टार्ट होने वाला है और 7 मार्च को इसका आ, क्लोज हो जाएगा इसका रजिस्ट्रेशन। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये वैकेंसी ओनली मेल कैंडिडेट के लिए नहीं है, इसको मेल और फीमेल, मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है साथियों, मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि indian navy में फीमेल के लिए कब वैकेंसी आएगी, तो साथियों मैं आपको बता दूं कि इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हो। साथियों आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। Jai Hind.